Now we will discuss about biotechnology applications. Biotechnology के क्या क्या एप्लीकेशंस हैं उनके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो प्रीवियस चैप्टर में हम लोग ये चीज़ देख चुके हैं कि इंडस्ट्रियल स्केल पे biopharmaceuticals and biological using genetically modified microbes, fungi, plants and animals, यानी रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का हम लोगों ने पूरा यूज देखा कि कैसे हम लोग माइक्रोब्स में, फंजाई में, प्लांट्स में, एनिमल्स में मॉडिफिकेशन करके उसका हम लोग यूज कर सकते हैं बायो फार्मास्यूटिकल्स में या और बायोलॉजिकल्स जो प्रोडक्ट्स हैं उनके लिए। तो यहाँ पे जो हम लोग देखते हैं बायोटेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन किस किस चीज़ में हो सकता है, थेराप्यूटिक्स यानी मेडिसिन से, दवाइयों से बनने में, एंटीबायोटिक्स या अदर थिंग्स में, इंसुलिन में, डायग्नोस्टिक बहुत सारी बीमारियों के डायग्नोसिस करने के लिए, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स या GM crops for better agriculture products, है ना, फॉर बेटर प्रोडक्शन। इसके अलावा processed food and bio remediations, waste treatment. अभी हम लोगों ने लास्ट चैप्टर में वेस्ट मैनेजमेंट के बारे में देखा था, तो वेस्ट ट्रीटमेंट में भी यूज कर सकते हैं और एनर्जी प्रोडक्शन में। तो इस तरह से कई फील्ड हैं, बहुत सारे फील्ड हैं जहाँ पे बायोटेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन हो सकता है। उसमें कुछ के बारे में हम लोग आगे चर्चा भी करेंगे, लेकिन इससे पहले हम लोग बात करेंगे critical research area of biotechnology के बारे में। वो कौन-कौन से क्रिटिकल रिसर्च एरिया, इसमें basically three critical research area के बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो क्या चीज़ें होती हैं? प्रोवाइडिंग बेस्ट कैटालिटिक या best catalyst in the form of improved organisms और प्योर एंजाइम्स। तो सबसे बड़ी जितने भी आप प्रोसेस देखते हैं, जिस जो भी माइक्रोबियल प्रोसेस है, उसमें मेन चीज़ क्या होती है, एंजाइम्स होते हैं जो कि वो प्रोड्यूस करते हैं। वो वही एंजाइम्स किसी भी बायोटेक्नोलॉजी में या किसी भी प्रोडक्शन में, इंडस्ट्री में यूज होता है। अगर माइक्रोब्स की बात करें तो बेसिक चीज़ एंजाइम ही होती है जो यूज होती है, उसी के थ्रू प्रोडक्ट डेवलप होते हैं, प्रोडक्ट प्रोड्यूस होते हैं, तो उसका यूज होता है। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, providing the best catalyst in the form of improved organism using usually a microbe or pure enzyme. तो हम ऐसे Genetically modified organisms या फिर उनके एंजाइम को प्रोडक्ट्स करेंगे, प्रोड्यूस करेंगे, तो वो चीज़ होती है बायोटेक्नोलॉजी में जो रिसर्च होती है उसका जो मेन एम होता है या मेन पर्पज होता है कि हम बेस्ट कैटालिस्ट जो है कि प्रोड्यूस करें और उसका हम लोग यूज करें जैसी ज़रूरत हो उसके हिसाब से। दूसरा है creating optimal condition through engineering for a catalyst to act, और उसमें हम लोग नई नई टेक्नोलॉजी यूज करके ऑप्टिमल कंडीशन को, बेटर ऑप्टिमल कंडीशन को प्रोड्यूस करें ताकि जो एक कैटालिस्ट है वो प्रॉपर वर्क कर सके पूरी तरह से। मतलब जो भी चीज़ें हम बना रहे हैं एक तो बेहतर बनावें, फिर उनका बेहतर तरीके से यूज करें, और down streaming process technology to purify the protein और ऑर्गेनिक कंपाउंड। अब जो प्रोटीन या ऑर्गेनिक कंपाउंड प्रोड्यूस हो रहा है उसकी डाउन स्ट्रीमिंग भी बेहतर होनी चाहिए ताकि इसको हम अच्छे तरीके से यूज कर सकें, उसको पैकेजिंग कर सकें, उसको हम लोग मार्केट में ला सकें, उसको हम लोग इंडस्ट्रियल कमर्शियल यूज में ला सकें, प्रयोग में ला सकें। इसके लिए उसके लिए डाउन स्ट्रीम प्रोसेस जो है वो भी बेहतरीन होनी चाहिए। तो तीन चीज़ें यहाँ पर हैं जो कि बायोटेक्नोलॉजी का क्रिटिकल एरिया है, रिसर्च एरिया है। पहला, providing best catalyst in the form of improved organisms और एंजाइम्स या प्योर एंजाइम्स। तो हम जहाँ पर भी जो कोई भी प्रोसेस कर रहे हैं, माइक्रोबियल प्रोसेस कर रहे हैं, उसमें हम लोग बेस्ट कैटालिस्ट का यूज करें। और वो बेस्ट कैटालिस्ट किस फॉर्म में होगी, या तो इम्प्रूव्ड माइक्रो organisms हों या फिर उनसे प्रोड्यूस्ड एंजाइम जो हों वो प्योर हों। जब एंजाइम प्योर होंगे या जो माइक्रोब्स अगर डायरेक्ट यूज कर रहे हैं तो वो इम्प्रूव्ड होंगे, तो जो कैटालिस्ट होगा वो बेटर होगा। इसकी इस तरह से ये पूरा प्रोसेस बेहतर होगा।
Now we will discuss about biotechnology application in agriculture. तो एग्रीकल्चर में बायोटेक्नोलॉजी का क्या रोल हो सकता है इसके बारे में डिस्कस करते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि फूड प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए तीन ऑप्शन हो सकते हैं, थ्री ऑप्शन are present. First है एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर। तो एग्रोकेमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर का मतलब जो फर्टिलाइज़र हैं, पेस्टिसाइड हैं, इनका यूज करके हम प्रोडक्शन को इंक्रीज कर सकते हैं, इन्हेंस कर सकते हैं। दूसरा तरीका है ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर। ऑर्गेनिक फार्मिंग के बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि नेचुरल मेथड से या ऑर्गेनिक मेथड से हम लोग कैसे फर्टिलाइज़र, बायो फर्टिलाइज़र यूज कर सकते हैं। तीसरा जो मेथड है genetically engineered crop based agriculture. तो जेनेटिकली इंजीनियर्ड का मतलब कि क्रॉप के जो जीन्स हैं उनके अंदर हम किस तरह से मॉडिफिकेशन करें कि हम बेटर यील्ड पा सकते हैं, बेटर चीज़ें इम्प्रूव कर सकते हैं, उनकी वैरायटी को, उनके प्रोडक्शन को, उनके स्ट्रेस कंडीशन के अगेंस्ट जो कि उनके टॉलरेंस है, इन सबको हम लोग कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। तो थर्ड मेथड यही है। तो इससे पहले हम लोग जेनेटिक इंजीनियरिंग के बारे में डिटेल में जाते हैं, मॉडिफिकेशन के बारे में। हम लोग थोड़ा सा ग्रीन रिवॉल्यूशन के बारे में बात करते हैं। तो ग्रीन रिवॉल्यूशन जो था वो उसकी वजह से फूड सप्लाई जो है वो ट्रिपल ट्रिपल हो गई थी, ट्रिपलिंग कर दिया गया था। लेकिन फिर भी जिस हिसाब से हमारी आबादी बढ़ रही है, ह्यूमन पॉपुलेशन की ग्रोथ हो रही है, ये सफिशिएंट नहीं है, एनफ नहीं है। तो ये जो था, और दूसरी चीज़ यहाँ पे जो प्रोडक्शन बढ़ा ग्रीन रिवॉल्यूशन में, वो बेसिकली इम्प्रूव्ड क्रॉप वैरायटीज़ की वजह से नहीं थी, वो पार्सली थी। मतलब थोड़ा तो क्रॉप के वैरायटीज़ में इम्प्रूवमेंट हुआ, लेकिन बेसिकली जो बढ़ने का उसमें रीजन था वो था practice and use of agrochemicals. तो एग्रोकेमिकल्स यानी कि फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड के ज़्यादा यूज से ही उस चीज़ को हम लोग बढ़ा पाए थे। ग्रीन रिवॉल्यूशन में ये बेसिक चीज़ें थी। तो ग्रीन रिवॉल्यूशन में क्रॉप वैरायटी का इम्प्रूव उतना नहीं हुआ जितना कि फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड का यूज हुआ है। तो इसका रिजल्ट क्या हुआ कि एक तो ये जो एग्रोकेमिकल्स हैं ये एक्सपेंसिव होते हैं और हर फार्मर के लिए इतना ये आसान नहीं है कि वो ज़्यादा यूज कर सके। दूसरा इसका नुकसान ये हुआ कि ये इससे क्या हुआ, धीरे धीरे जो लैंड है वो उसका जो पीएच है या उसका जो फर्टिलिटी है वो ख़राब होती गई और उस इस तरह से वो हार्मफुल इफेक्ट भी आने लगा उसका एनवायरनमेंट पे और क्रॉप्स के इवन क्वालिटी में भी उसका असर आने लगा। तो इसके लिए अब ये हुआ कि कुछ और इसमें चीज़ें ऐसी हों जेनेटिकली इंजीनियर का कैसे यूज करके उनको हम बेहतर बना सकते हैं, ताकि हम क्रॉप के प्रोडक्शन को, क्रॉप की क्वालिटी को, क्रॉप के अन्य फीचर्स को हम लोग डेवलप कर सकें, इम्प्रूव कर सकें। तो इसके लिए नया मेथड जो यूज किया जाता है आजकल हम लोग उसको जेनेटिकली इंजीनियरिंग उसका यूज करके उसको हम लोग मॉडिफाइड कर सकते हैं। तो इसमें हम लोग करते क्या है कि प्लांट्स, बैक्टीरिया, फंजाई और animals whose genes have been altered by manipulation are called genetically modified organisms. तो ऐसे प्लांट, बैक्टीरिया, फंजाई या इवन एनिमल्स जिनके जीन्स को हम लोग अल्टर कर सकते हैं बाय मैनिपुलेशन, तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम लोग बोलते हैं Genetically modified organisms या GMO. तो हम लोग यहाँ पे जीएम प्लांट के बारे में ज़्यादा डिस्कस करेंगे पहले। तो जीएम प्लांट का मतलब Genetically modified प्लांट्स। तो जीएम प्लांट्स के थ्रू हम लोग इसमें होगा क्या कि जो डिजायर्ड जीन है उसको हम लोग जेनेटिकली इंजीनियरिंग के थ्रू, जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू ऐड कर देते हैं और उस डिजायर्ड जीन की वजह से जो हमारा अब क्रॉप प्रोड्यूस होगी वो उस डिजायर्ड प्रॉपर्टीज के साथ होगी। तो इस तरह से हम प्लांट को बेहतर बना सकते हैं, क्रॉप को बेहतर बना सकते हैं। कौन कौन सी चीज़ें इसमें ध्यान दी जाती हैं, कौन कौन से वेज होते हैं जिनमें हम लोग कर सकते हैं, या क्या चीज़ हम चाहते हैं कि प्लांट में हम मैनिपुलेट करें, मॉडिफाइड करें। जो जेनेटिकली मॉडिफिकेशन की हम बात कर रहे हैं ऑर्गेनिजम्स के अंदर, वो क्या होना चाहिए। खास करके प्लांट्स की अगर हम बात करें तो जीएम प्लांट्स में कौन कौन से फीचर हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं या करना चाहिए या किया जाता है, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा यहाँ डिस्कस करते हैं। तो इसमें जो फर्स्ट पॉइंट है, आप यहाँ पे देख रहे हैं कि क्रॉप को हम लोग क्या बनाएंगे, more tolerant to abiotic stress. तो यहाँ पे जो GMO के अंदर फीचर्स हैं वो क्या होंगे, more tolerance to abiotic stress. Abiotic का मतलब इन्वायरमेंटल जो कंडीशन है, कोल्ड है, ड्राट है, साल्ट है, हीट है, तो जो इन्वायरमेंट है हमारे चारों तरफ उसको हम लोग एबायोटिक स्ट्रेस बोलते हैं, जिसमें कोई बायो ऑर्गेनिज्म का रोल नहीं होता है। तो उसको उसके अगेंस्ट ये मोर टॉलरेंट हो। पहला जो हमारा फर्स्ट जो हमारा मॉडिफिकेशन होना चाहिए, जो हमें रिक्वायरमेंट है, वो यही है। दूसरा reduced reliance to chemical pesticide. तो जो पेस्टिसाइड हैं, फर्टिलाइजर्स हैं, उनके ऊपर जो डिपेंडेंसी हो वो बहुत कम रहे, उस पर ना के बराबर रहे, ठीक है। दूसरा थर्ड पॉइंट है help to reduce post harvester harvest losses. तो पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस का मतलब जो बहुत सारे प्लांट्स के अंदर ग्रेन के अलावा जो पार्ट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं हो, एक एवरेज कम हो वो, ताकि जो लॉस है पोस्ट हार्वेस्ट वो कम से कम हो। तो आप बहुत देखेंगे बहुत से प्लांट हैं उनमें लीव्स वगैरह ज़्यादा होती हैं, ग्रेन्स छोटे होते हैं और ओवरऑल जो प्रोडक्शन है वो कम होता है। तो उसमें हम लोग ऐसी चेंजिंग लाएंगे कि जो पोस्ट हार्वेस्ट लॉस हो वो कम हो। इसके अलावा increased efficiency of mineral uses by plants. तो इंक्रीज्ड इफिशियंसी का क्या मतलब हुआ कि सॉइल के अंदर जितना मिनरल है उसको वो इफिशियंटली यूज कर सके, पूरा यूज कर सके, ताकि और जितना यूज करे उतना वो उसका हमको बेनिफिट मिले, वो क्रॉप के अंदर आ जाए, वो चीज़ क्रॉप के ग्रेन के अंदर आ जाए। तो इससे क्या होगा कि प्रॉपर जो है उसका यूज हो पाएगा। तो अनावश्यक चीज़ें सॉइल से नहीं ली जाएगी, तो उसमें क्या नहीं हो पाएगा फिर exhaust exhaustion of fertility of soil, मतलब एक्स्ट्रा जो है कि डैमेज नहीं होगा, जितना ज़रूरत है उतना ही एब्जॉर्प्शन हो प्लांट के अंदर और बाकी चीज़ें सॉइल में पड़ी रहें ताकि वो फिर से यूज हो सके, आगे यूज हो सके। तो इससे क्या होगा, जल्दी से ज़मीन के अंदर मिनरल्स ख़त्म नहीं होंगे, एक धीरे धीरे ख़त्म होंगे। तो इसके बाद enhanced nutritional value of food, और जो सबसे लास्ट पॉइंट है वो इन्हेंस्ड न्यूट्रिशनल वैल्यू है। जो फूड हम प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस कर रहे हैं उनकी जो न्यूट्रिशनल वैल्यू हो वो हाई हो। ये सबसे मेन एम होता है हमारा जीएम क्रॉप्स का, जीएम प्लांट्स का, कि हम उनकी न्यूट्रिशन वैल्यू भी बढ़िया हो, जैसे विटामिन ए रिच राइस हो या और भी जो प्लांट हो जिसमें जो चीज़ होती हो वो बेहतर हो, ज़्यादा हो, है ना। तो इस तरह से ये सब हमारे एम्स हैं, ऑब्जेक्टिव्स हैं कि हमें जेनेटिकली मॉडिफिकेशन क्यों करना है और उससे हमें क्या बेनिफिट मिल सकता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि GM has been used to create tailor-made plants to supply alternative resources to industry in the form of starches, fuels and pharmaceuticals. और इसके अलावा हम लोग जीएम प्लांट्स का कहाँ यूज कर सकते हैं, तो create tailor made plant. Tailor made का मतलब एक डिजाइंड प्लांट है कि उसको हमने इस तरह से डिजाइन किया है कि जो हमें चीज़ चाहिए इंडस्ट्री के लिए वो मिल सके हमें एक अल्टरनेटिव सोर्स की तरह। जैसे कि हमको स्टार्च ज़्यादा चाहिए तो स्टार्च मिल सके, फ्यूल्स चाहिए तो फ्यूल मिल जाए, या फार्मास्यूटिकल्स के लिए कोई मेडिसिन चाहिए, कोई क्रूड मेडिसिन चाहिए हमको तो वो चीज़ हमें मिल सके, एल्केलाइड मिल सके उनके अंदर हैवी अमाउंट में, तो उसके लिए हम उसको डिज़ाइन करते हैं। तो जो हम लोग जेनेटिकली मॉडिफिकेशन करते हैं, जेनेटिकली डिज़ाइन करते हैं, उसी को हम लोग बोलेंगे टेलर मेड प्लांट। यानी कि हम लोग उसको अपने हिसाब से उसको डिज़ाइन करते हैं कि हमें ये चीज़ इसके अंदर चाहिए। तो इसमें आगे हम लोग डिस्कस करेंगे बीटी प्लांट के बारे में, बीटी टॉक्सिन के बारे में, ये बीटी प्लांट्स क्या होते हैं, बीटी टॉक्सिन क्या होती है। और बीटी का मतलब हम यहाँ बता दें कि बैसिलस थुरिनजिएंसिस एक बैक्टीरिया है, उसके जीन को जो कि वो कुछ टॉक्सिन, वो जो जीन होता है वो टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है, तो उसके टॉक्सिसिटी को हम लोग कैसे जेनेटिक इंजीनियरिंग से यूज कर सकते हैं और प्लांट्स के अंदर मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, इसी चीज़ को हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। तो इसमें होता क्या है कि एक बैक्टीरिया बीटी है यानी कि बैसिलस थुरिनजिएंसिस है, उसमें कुछ जीन्स होते हैं जो कि टॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं, तो उसको अगर हम लोग प्लांट्स के अंदर ऐड कर देंगे तो प्लांट्स का जो सेल्स हैं वो भी कुछ टॉक्सिन प्रोड्यूस करेंगे जो उनको इंसेक्ट से बचाएगा। तो इस तरह से प्लांट के जीन में ही हम लोग मॉडिफिकेशन करके इंसेक्ट से उनको बचा सकते हैं बिना किसी इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड के यूज किए हुए। तो इस तरह से आप सुने होंगे बहुत सारे बीटी प्लांट्स बनाए, BT cotton, BT corn, rice, tomato, potato, ये सब बनाए जा रहे हैं आजकल। हालांकि ये थोड़ा सा डिस्प्यूटेड भी रहा है कि बीटी का यूज किया जाए या नहीं किया जाए।